हेलो वीवर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे परतिजोगिता परिक्षाओं में पुछे जाने वाले कुछ महतपूर्ण वर्ड्स के फूल फॉर्म जैसे वाट इस दा फूल फॉर्म आप SMS ओप्शन है A. सॉर्ट मैसेज सर्विस B. सब्सक्राइब मैसेज सर्विस C. सॉर्ट मैसेंजर सर्विस और D. नन और इसमें सही उत्तर है ओप्शन A. सॉर्ट मैसेज सर्विस और आगे प्रशन है क्वेशन नमबर 2 वाट इस दा फॉल फॉर्म आप पेन और इसमें सही उत्तर है और अगला प्रशन है क्वेशन नमबर 3 वाट इस दा फॉल फॉर्म आप आटम अप्शन है A. आटोमेटेड टर्म मैसीन B. आटोमेटेड टेल मैसीन C. आटोमेटेड टेलर मैसीन और D. नन और इसमें सही उत्तर है option C. आटोमेटेड टेलर मैसीन आगे प्रशन है question number 4 वाट इस दा फॉल फॉर्म आटीप और इसमें option है A. आटाम पासवर्ड B. आदर्स टाम पासवर्ड C. आटाम पासवर्ड D. नन और इसमें सही उत्तर है one time पासवर्ड और अगला प्रशन है question number 5 वाट इस दा फॉल फॉर्म आटीप और इसका option है A. अटाम आटाम पासवर्ड और अगला प्रशन है question number 6 वाट इस दा फॉल फॉर्म आटाम पासवर्ड और इसमें बिकल्फ है A. कार्ड वेरिफिकेशन वेल्यू B. कार्ड वेरिफाई वेल्यू C. क्लोज़ वेरिफिकेशन वेल्यू और D. नन और इसमें सही उत्तर है A. कार्ड वेरिफिकेशन वेल्यू आगे question number 7 है वाट इस दा फॉल फॉर्म आप LTE और इसमें बिकल्फ है A. लॉंग टाम एविल्यूशन B. लाइफ टर्म एविल्यूशन C. लॉंग टर्म एविल्यूशन और इसमें सही उत्तर है बिकल्फ C. लॉंग टर्म एविल्यूशन आगे अगला प्रस्ण है question number 8 वाट इस दा फॉल फॉर्म आप 4G 4G का फॉल फॉर्म क्या है और अप्शन है A. फॉर्थ जेनेरेशन B. फॉर्थ जेनेरल C. फॉर्थ जेन्डर और D. नन और इसमें सही विकल्फ है A. फॉर्थ जेनेरेशन आगे प्रस्ण है question number 9 वाट इस दा फॉल फॉर्म आप GSM और इसमें विकल्फ है A. जेनेरेशन सिस्टम पर मोबाईल B. ग्लोबल सिस्टम पर मैसेज C. ग्लोबल सिस्टम पर मोबाईल और D. नन और इसमें सही विकल्फ है विकल्फ C. ग्लोबल सिस्टम पर मोबाईल और अगला प्रस्ण है question number 10 वाट इस दा फॉल फॉर्म आप सीम और option है A. सब्सक्राइबर आइडेन्टिपिकेशन मोड्यूल B. सॉर्ट आइडेन्टिपिकेशन मोबाईल C. सब्सक्राइबर आइडेन्टिपिकेशन मोबाईल और D. नन और इसमें सही उत्तर है option A. सब्सक्राइबर आइडेन्टिपिकेशन मोड्यूल और आगे question number 11 है वाट इस दा फॉल फॉर्म आप पैन और इसमें जो option है वो है A. पैरेंट्स एकाउंट नंबर B. पार्मानेंट एकाउंट नंबर C. पार्सोनल एकाउंट नंबर और D. नन और इसका सही उत्तर है B. पार्मानेंट एकाउंट नंबर आगे question number 12 वाट इस दा फॉल फॉर्म आप दी आसलर और इसमें option है A. इसमें सही विकल्प है विकल्प C. डिजिटल सिंगल लेंस रिफ्लेक्स और अगला प्रस्ण है question number 13 वाट इस दा फॉल फॉर्म आप उस बी option है A. उनिवर्सल सीरियल बस B. उनिवर्सल सीरियल बस D. नन और इसका सही option है विकल्प A. उनिवर्सल सीरियल बस और आगे question number 14 है वाट इस दा फॉल फॉर्म आप O. B. C. और इसमें option है A. अदर बेस्ट क्लास B. अदर बैक्वर्ड क्लास C. अल बैक्वर्ड क्लास और D. नन और इसमें सही विकल्प है option B. अदर बैक्वर्ड क्लास आगे question number 15 है वाट इस दा फॉल फॉर्म आप SC और इसमें option है A. स्कूल कास्ट B. सिंगल कास्ट C. सेड्यूल कास्ट और D. नन और इसमें सही उत्तर है option C. सेड्यूल कास्ट और आगे question number 16 है what is the full form of ST और इसमें दिया गया option है option A. सेड्यूल ट्राइब्स B. सिंगल ट्राइब्स C. सेड्यूल टेस्ट और D. नन और इसमें सही option है option A. सेड्यूल ट्राइब्स question number 17 है what is the full form of OK और इसमें option है option A. all correct B. all correct or C. other correct or D. none और इसमें सही उत्तर है B. all correct आगे question number 18 इस प्रकार है what is the full form of ED और इसमें option है option A. enforcement directorate B. enforcement direct C. electronic DG or D. none और इसमें सही विकल्ब है option A. enforcement directorate आगे question number 19 इस प्रकार है what is the full form of police और इसका उत्तर है public officer for legal investigations and criminal emergencies और question number 20 इस प्रकार है what is the full form of Google और इसका उत्तर है global organization of oriented group language of art तो आज का वीडियो यही तक जदी आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें share करें comments करें और वीडियो को subscribe अवश्य कर लें धन्यवाद करें करें